साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। सतगुरु माता जी से अरदास है कि आप सभी के जीवन में खुशियों के रंग भरे रहें और आप सभी सेवा, सिमरन और सत्संग से जुड़े रहें। साध संगत जी, केवल सतगुरु में ही सामर्थ्य है कि सतगुरु प्रकृति के नियम को भी बदल सकते हैं, जो कि ईश्वर भी नहीं बदल सकते। और आज की साखी इसी विषय पर आधारित है। चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक शिष्य था समर्थ गुरु रामदास जी का, जो भिक्षा लेने के लिए एक गांव में गया और घर घर जाकर भिक्षा की मांग करने लगा। वो शिष्य सभी के घरों में जाकर बोलता कि समर्थ गुरु की जय, भिक्षाम देही। एक घर के अंदर से जोर से दरवाजा खुला और एक बड़ी सी दाढ़ी वाला एक तांत्रिक बाहर निकला और चिल्लाते हुए बोला कि मेरे दरवाजे पर आकर तुम किसी दूसरे का गुणगान करते हो, कौन है ये समर्थ? अब शिष्य ने गर्व से कहा कि मेरे गुरु समर्थ रामदास जी, जो सर्व समर्थ हैं। अब जब तांत्रिक ने शिष्य की इस बात को सुना तो क्रोध में आकर बोला कि इतना दुस्साहस कि मेरे दरवाजे पर आकर कोई किसी और का गुणगान करे, मैं भी देखता हूँ कि कितना सामर्थ्य है तेरे गुरु में। तांत्रिक ने शिष्य से कहा कि मेरा श्राप है कि तू कल का उगता सूरज नहीं देख पाएगा, मतलब कल तेरी मृत्यु हो जाएगी। अब जब शिष्य ने सुना तो देखता ही रह गया। आसपास के गांव वाले भी शिष्य से कहने लगे कि इस तांत्रिक का दिया हुआ श्राप कभी खाली नहीं जाता। सभी कहने लगे कि बेचारा गुरु का शिष्य युवा अवस्था में ही अपनी जान गंवा बैठेगा। अब गुरु का शिष्य उदास चेहरा लिए वापस आश्रम की ओर चल दिया और सोचते सोचते जा रहा था कि आज तो मेरा अंतिम दिन है, लगता है कि मेरा समय खत्म हो गया है। आश्रम में जैसे ही वो शिष्य पहुंचा तो गुरु सामर्थ्य रामदास जी हंसते हुए बोले कि ले आया भिक्षा। अब बेचारा शिष्य क्या बोले, गुरुदेव से हंसते हुए कहने लगा कि हाँ गुरुदेव, मैं भिक्षा ले आया हूँ और भिक्षा में मैं आज अपनी मौत लेकर आया हूँ। और ये कहकर शिष्य ने सारी घटना अपने गुरु को सुना दी और एक कोने में चुपचाप बैठ गया। गुरु ने शिष्य से कहा कि अच्छा चल भोजन कर ले। लेकिन शिष्य ने गुरु से कहा कि गुरुदेव, आप भोजन करने की बात कर रहे हो, यहाँ मेरे प्राण सूख रहे हैं, भोजन तो दूर, मेरे मुंह में एक दाना भी नहीं जाएगा। गुरु ने कहा कि अभी तो पूरी रात बाकी है, तो अभी से चिंता क्यों कर रहा है, चल ठीक है, जैसी तुम्हारी इच्छा। और ये कहकर गुरुदेव भोजन करने के लिए चले गए। फिर सोने की बारी आई। तब गुरुदेव शिष्य को बुलाकर आदेश देने लगे कि हमारे चरण दबा दो।
शिष्य मायूस होकर बोला कि जी गुरुदेव, जो भी कुछ पल मेरी ज़िंदगी के बचे हैं वो पल मैं आपकी सेवा करके ही त्याग कर दूं तो ये बहुत अच्छा होगा। और फिर वो शिष्य अपने गुरु के चरण दबाने की सेवा करने लगा। साध संगत जी, गुरुदेव ने अपने शिष्य से कहा कि चाहे जो भी हो जाए मेरे चरण छोड़कर कहीं मत जाना। शिष्य ने कहा कि जी गुरुदेव, मैं कहीं नहीं जाऊंगा। गुरुदेव ने अपने शब्दों को तीन बार दोहराया कि चरण मत छोड़ना, चाहे जो भी हो जाए। ये कहकर गुरुदेव सो गए। अब उनका शिष्य पूरी भावना से चरण दबाने लगा। रात्रि का पहला पहर बीतने को था कि तांत्रिक ने अपने श्राप को पूरा करने के लिए एक देवी को भेजा, जो कि धन से, सोने चांदी से, हीरे मोती से भरी हुई थाली हाथ में लिए थी। अब गुरु का शिष्य अपने गुरु के चरण दबा रहा था। तभी दरवाजे पर वो देवी प्रकट हुई और बोली कि इधर आओ और ये थाली ले लो। शिष्य ने देवी से कहा कि जी मुझे थाली लेने में कोई परेशानी नहीं है, लेकिन माफ़ करें, मैं वहाँ पर आकर ये थाली नहीं ले सकता। अगर आपको देनी ही है तो यहाँ पर आकर रख दीजिए। लेकिन वो देवी कहने लगी कि नहीं, तुम्हें यहाँ पर आना होगा, देखो कितना सारा धन है। शिष्य ने बोला कि नहीं, अगर आपने धन देना है तो यहीं आकर रख दो। अब तांत्रिक ने अपना पहला पासा असफल देखकर अपना दूसरा पासा फेंका। साध संगत जी, अब रात्रि का दूसरा पहर बीतने को था और शिष्य समर्थ गुरु रामदास जी के चरण दबाने की सेवा कर रहा था। रात्रि का दूसरा पहर बीता, तब तांत्रिक ने उस शिष्य की माँ का रूप बनाकर एक नारी को शिष्य के पास भेजा। अब शिष्य गुरु के चरण दबा रहा था, तभी दरवाजे पर आवाज आई कि बेटा तुम कैसे हो। अब शिष्य ने अपनी माँ को देखा तो सोचने लगा कि बहुत अच्छा हुआ जो मुझे मेरी माँ के दर्शन भी हो गए, मरते वक्त मैं माँ से भी मिल लिया। अब वो औरत जो शिष्य की माँ के रूप को धारण किए हुए थी, उसने शिष्य से कहा कि बेटा आओ मेरे गले से लग जाओ, बहुत दिन हो गए हैं तुमसे मिले। शिष्य ने कहा कि क्षमा करना माँ, लेकिन मैं वहाँ नहीं आ सकता क्योंकि मैं अभी गुरु चरण की सेवा कर रहा हूँ। मुझे भी आपसे गले मिलना है, लेकिन आप यहीं पर आकर बैठ जाओ। फिर उस महिला ने देखा कि उनकी चाल काम नहीं कर रही तो वो वापस चली गई। अब रात्रि का तीसरा पहर बीता और इस बार तांत्रिक ने यमदूत के रूप वाला एक राक्षस भेजा। राक्षस पहुंचकर उस शिष्य से कहने लगा कि चल, तुझे लेने मैं यहाँ आया हूँ, तेरी मौत आ गई है, उठ और चल।
अब शिष्य भी झल्ला कर बोला कि काल हो या महाकाल, मैं नहीं आने वाला। अगर मेरी मृत्यु आई है तो यहीं आकर मेरे प्राण ले लो, लेकिन मैं गुरु के चरणों को नहीं छोड़ूंगा। साध संगत जी, फिर वो राक्षस भी शिष्य का दृढ़ निश्चय देखकर वापस चला गया और सुबह हो गई। सुबह चिड़िया अपने घोंसले से निकलकर चहचहाने लगी। सूरज भी उदय हो गया और गुरुदेव नींद से उठे और शिष्य से पूछने लगे कि सुबह हो गई क्या? शिष्य ने कहा कि जी गुरुदेव, सुबह हो गई। गुरुदेव ने शिष्य से कहा कि अरे, तुम्हारी तो मृत्यु होने वाली थी ना, तुमने ही तो कहा था कि तांत्रिक का श्राप कभी व्यर्थ नहीं जाता, लेकिन तुम तो अभी तक जीवित हो। गुरुदेव ने मुस्कुराते हुए ऐसा कहा। अब शिष्य भी सोचते हुए कहने लगा कि जी गुरुदेव, लग तो रहा है कि मैं जीवित ही हूँ। अब शिष्य को समझ में आ गई कि गुरुदेव ने उससे क्यों कहा था कि चाहे जो भी हो जाए चरण मत छोड़ना। अब शिष्य गुरुदेव के चरण पकड़कर खूब रोने लगा। बार बार अपने मन में यही सोच रहा था कि जिसके सिर के ऊपर आप जैसे गुरु का हाथ हो, उसका काल भी कुछ नहीं कर सकता है। मतलब साध संगत जी कि गुरु की आज्ञा पर जो भी शिष्य चलता है उससे तो स्वयं मौत भी आने से एक बार नहीं अनेक बार पहले सोचती है। इसीलिए तो कहा गया है कि करता करे ना कर सके, गुरु करे सो होए, तीन लोक नौ खंड में गुरु से बड़ा ना कोई। पूर्ण सतगुरु में ही सामर्थ्य है कि वो प्रकृति के नियम को भी बदल सकते हैं, जो कि ईश्वर भी नहीं बदल सकते, क्योंकि ईश्वर भी प्रकृति के नियम से बंधे होते हैं, लेकिन पूर्ण सतगुरु नहीं। साध संगत जी, उम्मीद है कि साखी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अपने विचार कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा। फिर मुलाकात होगी आप सभी से नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.